HJ news की रिपोर्ट। ज़्यादा जानकारी के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।
cricket की दुनिया में ऐसे कई अनोखे रिकॉर्ड बने हैं जिन पर एक बार ही विश्वास करना मुश्किल हो जाता है। अभी हाल ही में बांग्लादेश के एक बॉलर ने सिर्फ 4 गेंद में 92 रन दे दिए थे, जो cricket की दुनिया में असंभव माना जाता है। एक ऐसा ही अनोखा रिकॉर्ड है एक गेंद में 286 रन बनाने का। इस मैच की कहानी cricket की दुनिया की सबसे चर्चित कहानी है। कैसे बना एक गेंद पर 286 रन? यह कहानी है सन 1894 की, जब cricket का खेल दुनिया में अभी पूरी तरह मशहूर नहीं हुआ था। एक लेख के मुताबिक 1894 में इंग्लैंड के Victoria शहर और उसके पड़ोसी शहर स्कारटे के बीच एक मैच खेला गया था, जिसमें Victoria ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने का फैसला लिया था। उस समय क्रिकेट स्टेडियम आज की तरह नहीं होते थे। वह मैच जिस मैदान में खेला जा रहा था, उसमें मैदान के अंदर ही एक विशाल पेड़ था। Victoria की तरफ से सलामी बल्लेबाजी करने उतरे बल्लेबाज ने पहली ही गेंद पर इस तरह प्रहार किया कि गेंद पेड़ पर जाकर अटक गई। गेंद पेड़ पर अटकी हुई थी और इधर बल्लेबाज मैदान रन के लिए दौड़ लगा रहे थे। फील्डर ने पेड़ से गेंद उतारने की कोशिश की, लेकिन वो नाकाम रहे, जिसके बाद उन्होंने अंपायर से नई गेंद की मांग की, लेकिन अंपायर ने कहा कि नई गेंद नहीं मिलेगी, पेड़ पर अटकी गेंद उतारने को उतारना होगा। इस दौरान बल्लेबाजी टीम रन के लिए विकेटों के बीच दौड़ती रही। पेड़ काफी ऊंचा था, जिस वजह से स्कारटे की पूरी तरह तमाम प्रयासों के बावजूद गेंद नहीं उतार पाई। जब स्कारटे की पूरी टीम बॉल को निकाल पाने में कामयाब नहीं हो पाई तो उसने अंपायर से पेड़ काटने की इजाजत मांगी, जिसके बाद एक पेड़ काटने के लिए एक मजदूर को बुलाया गया। मजदूर ने घंटों की मेहनत के बाद पेड़ को काटा, तब जाकर गेंद उतर पाई। गेंद जब तक पेड़ से उतरती तब तक Victoria की टीम ने 286 रन दौड़ लिए थे। इस मैच की कहानी पर हालांकि काफी विवाद भी हुए हैं। यह मैच सही में हुआ था और Victoria ने इसमें जीत हासिल की थी। उस वक्त मैच को आधिकारिक तौर पर रिकॉर्ड नहीं किया जाता है, इसलिए पत्रिका के दावे पर विश्वास करने के अलावा कोई रास्ता नहीं रह जाता।